हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोग के साथ कुछ Decor Items शेयर करने वाली हूँ, जिसका यूज़ हम अपने बालकनी को डेकोर करने और अपने घर के अंदर डेकोर करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारे जो Decor Items हैं वो सिर्फ terracotta के ही हैं। तो अ, सबसे पहले देखिए ये है हॉर्स कपल, बहुत ही क्यूट सा हॉर्स कपल, और ये मुझे पर वन फिफ्टी रुपीज़ में मिला था। उसके बाद देखिए एक छोटू सा हॉर्स है, बहुत ही क्यूट सा। ये मैं लास्ट ईयर लेकर आई थी, ऐसे मैं दो लेकर आई थी। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में फर्स्ट टाइम आए हैं और आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। उसके बाद देखिए ये एक छोटा सा स्टैचू है जो एक ढोलक बजा रहा है। ऐसे ही मैं दो पीस लेके आई थी। उसके बाद मैं आपको एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा हॉर्स दिखाती हूँ जिसमें बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइंस बने हुए हैं। ये भी मैं लास्ट ईयर ही लेके आई थी, उस टाइम अराउंड मुझे 200 का मिला था। तो ये सारे terracotta के आइटम आपको नर्सरीज में भी मिल जाते हैं, क्योंकि नर्सरी वाले भी रखते हैं ये, लेकिन उनकी शॉप, terracotta की शॉप अलग ही होती है। तो अगर आपके सिटी में है तो ज़रूर जाके आप एक बार विज़िट करिए। उसके बाद नीचे में मैंने एक हॉर्स शेप का एक प्लांटर रखा हुआ है, ये 300 का था। इसके ऊपर मैंने प्लांट नहीं लगाया हुआ है, लेकिन चेंज करती रहती हूँ मैं इसमें पॉट्स, इसलिए मैंने इसमें परमानेंट प्लांट्स नहीं लगाया है। उसके बाद देखिए ये ब्यूटीफुल सा मटका जिसमें बीड्स भी लगे हैं, इसमें मैं कलर कर दूँगी तो ये और भी ब्यूटीफुल लगेगा। तो मैं इसकी दो पीस लेकर आई थी, पर पीस मुझे 40 का पड़ा था। उसके बाद देखिए ये स्टूल है, बहुत ही ब्यूटीफुल सा है। तो एक मैं रखती हूँ इसे बालकनी में और एक रखती हूँ मैं इंडोर्स में। तो ये मुझे पर स्टूल पड़ा था 300 अराउंड पड़ा था एक स्टूल। उसके बाद एक छोटा स्टूल भी मैं लेके आई थी और ये छोटा स्टूल भी मैं दो लेकर आई थी, तो ये भी मुझे 300 का पड़ा था एक। तो उसके बाद मैं एक और आपको दिखाती हूँ। देखिए ये एक और छोटा सा स्टूल। अब देखिए इसके ऊपर मैंने रखा है एक ब्लू कलर का लैंप। इसको हैंग भी कर सकते हैं, बट बहुत थोड़ा सा हैवी है ये, इसलिए मैंने इसे फ्लोर पे ही रखा हुआ है। अगर इसमें आ, मैं फेरी लाइट्स लगाऊंगी या दिया लगाती हूँ तो ये बहुत ही सुंदर लगता है बालकनी में। अभी बालकनी में स्पेस नहीं है, इसलिए मैंने इसे इंडोर में रख दिया है।
फिर देखिए एक और मैं ब्लू कलर का आइटम आपको दिखाती हूँ। ये हैंगिंग लैंप है, इसके अंदर बल्ब लगा सकते हैं। बल्ब लगाने से ये बहुत ही सुंदर लगता है। अभी मैं फ़िलहाल बल्ब को निकाल दी हूँ, लेकिन जब मैं बल्ब इसको लगाती हूँ तो नाइट व्यू इसका बहुत ही सुंदर आता है। तो ये मुझे पड़ा था फाइव हंड्रेड का। उसके बाद ये छोटा सा स्टूल मैंने इंडोर रखा हुआ है। एक्चुअली ये प्लांटर एज ए प्लांटर भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इसमें होल दिया है और देखिए ये इस तरह से है, तो इसमें हम प्लांट्स भी लगा सकते हैं। बट मैं इसे एज ए स्टूल ही यूज़ कर रही हूँ और इसके ऊपर मैं एक प्लांटर रखती हूँ। तो ये भी मुझे बहुत पसंद है। ये मुझे पड़ा था थ्री हंड्रेड का। तो इसके ऊपर मैं एक प्लांटर रखती हूँ जिसमें मैं फाइलोडेंड्रम लगा हुआ है उसमें। उसके बाद देखिए उसके साइड में रखा हुआ है एक स्टैचू। ये एक स्टैचू है जो वीणा बजाते हुए दिखाया गया है। तो बहुत ही ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन है, ये मुझे बहुत पसंद है। ये मुझे पड़ा था सिक्स हंड्रेड का। तो ये अपने गार्डन्स में रखने में बहुत ही सुंदर लगता है, गार्डन में अगर हम इसे रखें तो। उसके बाद ये एक और मटका, ये एटी रुपीज़ का पड़ा था मुझे, क्योंकि इसमें कुछ डिज़ाइंस बने हुए हैं तो इसलिए एटी रुपीज़। और उसके बाद देखिए ये एक वाटर फाउंटेन है, ये भी terracotta का बना हुआ है, हट शेप का है। और उसके साइड में देखिए एक जगह है, उसमें क्रिस्टल बॉल रखने की जगह है ये। तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। यहाँ पे एक मोटर भी दी हुई है, तो यहाँ पानी डालना होता है और ये ऊपर से आके फिर नीचे फॉल होता है। तो इसको भी मैं अगर बालकनी में रखती हूँ तो ये भी बहुत ही सुंदर लगता है। तो ये था एक वाटर फाउंटेन, terracotta का ही है। फिर मैं आपको कुछ और आइटम्स भी दिखाने वाली हूँ। तो ये है देखिए एक मटका। तो ये मटका जो मैं लेके आई थी, इसे मैं गोवा से लेके आई थी। इसके ऊपर सीप स्टिक किए हुए हैं। ये बहुत ही पुराना मटका है, लेकिन मुझे बहुत पसंद है। कितने का लेके आई थी ये तो मुझे याद नहीं है, लेकिन this is my one of the favourite. उसके बाद देखिए यहाँ पे एक उर्ली है जो एक कचुआ शेप की है। इसमें मैंने लगाया हुआ है वाटर कैबेज, जो थोड़ा सा ख़राब होने लगा है, ठंड पड़ने लगी है तो, आ, लेकिन एनी how ये चल जाता है, ख़राब नहीं होता। तो ये कचुआ शेप का जो उर्ली है ये मैं दो लेके आई थी। ये एक बड़ा पीस है और एक छोटा पीस भी मेरे पास है। तो ये मुझे टू हंड्रेड का पड़ा था उस टाइम। उसके बाद देखिए ये बहुत ही सुंदर सा लैंटर्न है, हैंग कर सकते हैं इसको। मैं इसे हैंग ही करती हूँ और देखिए इस तरह से ये ऊपर ऊपर हो जाता है और नीचे में एक मटका शेप का बना हुआ है। इसके ऊपर या तो हम फेरी लाइट्स भी रख सकते हैं, लेकिन मैं दिया रखती हूँ। इसमें दिया बहुत ही सुंदर लगता है। जब रात में अगर दिया हम जला दें इसको तो बहुत ही सुंदर लगता है। तो इसे मैं बालकनी में ही हैंग करती हूँ और कहाँ हैंग करती हूँ वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। तो इस टाइप का ये हैंग रहता है। बहुत सारे मेरे बालकनी वीडियोस मैंने बनाए हुए हैं, उसमें मैंने इसे भी दिखाया था। तो इसके, इसको जब मैं रात को लाइट करती हूँ तो ये बहुत सुंदर लगता है। तो कुछ और लैंटर्न मैं आपको दिखाती हूँ, क्योंकि मुझे लैंटर्न कलेक्ट करने का बहुत शौक़ है। अलग अलग शेप का अगर मुझे कुछ मिलता है तो मैं उसे बाई कर लेती हूँ। तो ये एक और लैंटर्न है, इसे उतार के मैं आपको नीचे दिखाती हूँ। देखिए ये इस तरह से खुल जाता है और इसके अंदर मैंने रखा हुआ है एक टी लाइट। तो इसके अंदर फेरी लाइट्स भी रख सकते हैं, वो भी बहुत ही सुंदर लगता है। तो इस तरह से है ये। तो ये लैंटर्न मुझे 150 का पड़ा था। इस टाइप के मैंने दो लेकर आई हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक साइड हैंग किया है और दूसरा मैंने इस साइड हैंग किया है। तो ये दोनों लैंटर्न है। फिर देखिए ये एक हैंगिंग पॉट्स है, मैंने चार लेकर आई हूँ और इसको मैंने वॉल में लगा दिया है with the help of nails. तो सोच रही हूँ मैं यहाँ पे विंटर फ्लावरिंग प्लांट ही लगाऊंगी क्योंकि यहाँ बहुत धूप आती है। फिर देखिए ये है वाइन चाइम। आप कोई भी terracotta के शॉप में जाइए, आपको different types of wine chime देखने को मिल जाती है। terracotta items की ये खूबी होती है कि एक बार कलर फेड होने के बाद हम उसमें दूसरा कलर भी कर सकते हैं जैसे हम चाहें। तो दोस्तों ये थे कुछ Decor Items terracotta के। इन Decor Items में से आपको कौन सा terracotta का डेकोर आइटम अच्छा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर। तो चलिए आप लोग सबसे मैं विदा लेती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.